पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, पुस्तकों में है नहीं छापी गई इसकी कहानी। हाल इसका ज्ञात होता है न औरों की जबानी, यह निशानी मूक होकर भी बहुत कुछ बोलती है। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, पुस्तकों में है नहीं छापी गई इसकी कहानी। मैं ये जो तीस दिनों का चैलेंज है, अगर मैं या आप अगर तीस दिनों का चैलेंज लेते हैं तो ये तीस दिनों का चैलेंज हमारे जीवन में किस तरह से जादुई रूप से कार्य करता है और हमारे जो जीने का स्तर है, इस स्तर को ये कैसे अगले स्तर तक पहुंचा देता है। मैं चाहता हूं ये तीस दिनों का चैलेंज, ये इसका लाभ मैं आप तक पहुंचाऊं। क्योंकि ये तीस दिनों के चैलेंज का लाभ ये ना तो हमें या आपको ये प्राथमिक विद्यालयों में ये पढ़ाया जाता है, ये ना तो दसवीं के क्लास में पढ़ाया जाता है, ना ये कॉलेज में पढ़ाया जाता है, ना तो ये यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाता है। तो ये तीस दिनों का चैलेंज ये उच्च वर्ग है, ये उन तक सीमित रखा गया है और मिडिल क्लास और जो निम्न क्लास इस तक ये नहीं पहुंच पाया है। तो मैं चाहता हूं जो तीस दिनों का चैलेंज लेकर ये मिडिल क्लास हमारे आपके तरह इंसान, निम्न वर्ग के इंसान, ये तीस दिनों का चैलेंज लेकर अपनी ज़िंदगी का जो मोड ऑफ लिविंग है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, उसको कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। चूँकि ये तीस दिनों का चैलेंज जो हम लेते हैं तो शुरू में होता क्या है कि ये तीस दिनों के चैलेंज में इसका तीन PHASE से हमें आपको गुजरना पड़ता है। पहला जो चरण होता है जिसको अनबियरेबल PHASE कहा जाता है। इस इस PHASE में क्या होता है कि एक दिन दो दिन जब हम कोई भी काम जैसे जैसे दौड़ने का कार्य शुरू करते हैं या टहलने का कार्य शुरू करते हैं या पढ़ने का कार्य शुरू करते हैं तो एक से दो दिन तो बहुत अच्छा लगता है, लेकिन एक से दस दिन क्या होता है कि ये असहनीय होता है, अच्छा नहीं लगता है। और इस, इसी दरमियान क्या होता है कि एक से दस दिनों के मध्य हम आप क्या होता है कि अनबियरेबल असहनीय होने के कारण इसको छोड़ देते हैं। तो इसका पहला चरण अगर एक से दस दिनों तक अगर इसको हम करते हुए अगर पार कर लेते हैं, अगर चुनौतीपूर्वक इसको पास कर लेते हैं, तो फिर ग्यारहवें दिन से लेकर बीसवें दिन तक हमारा दूसरा PHASE शुरू होता है। दूसरे PHASE में क्या होता है, ये अनकंफर्टेबल होता है, यानी इसमें हम बेचैन रहते हैं। लेकिन क्या है कि अगर अगर ग्यारहवां दिन से लेके बीस दिन तक फिर हम कार्य को करते रहें, उस चैलेंज को पूरा करते रहेंगे, तो फिर इक्कीसवें दिन से तीसवें दिन तक का चैलेंज शुरू होता है, जिसको अनस्टॉप अनस्टॉपेबल कहते हैं। इसमें क्या होता है कि कार्य ऑटोमेटिक क्या होता है कि होता चला जाता है। तो ये तीस दिनों का जो चैलेंज होता है, जो भी हम चैलेंज लेते हैं, तो ये पहला PHASE होता है एक से दस दिनों का चैलेंज। इसको करना बहुत कठिन होता है और कठिन होने के कारण हम आप छोड़ देते हैं। लेकिन जो उच्च वर्ग होते हैं ये इसको करते हैं। जैसे कि उच्च वर्ग मॉर्निंग में उठ के या तो वो वॉकिंग करते हैं या वो रनिंग करते हैं या और भी पढ़ने का कार्य करते हैं। जैसे कि चूँकि मैंने एक ग्रुप बनाया है तो उस ग्रुप का नाम है thirty days challenge implement group. इसमें जैसे आता है, कुछ व्यूअर्स है पूछते हैं कि सर कार्य किस तरह से शुरू किया जाए, तो मेरा उनसे कहना है कि शुरुआती जो कार्य होता है, जैसे एक से दस दिनों का जो समय होता है, उसमें आप थोड़ा करके आगे बढ़ें। यानी अगर आप पढ़ने का ही हैबिट डाल रहे हैं तो कम से कम एक पेज पढ़ें, दो पेज पढ़ें। फिर जब आपका ये PHASE शुरू जब कंप्लीट हो जाता है, पहला PHASE एक से दस दिनों का, तो फिर ग्यारह से बीस दिनों का जो PHASE आता है उस PHASE में थोड़ा और आप कार्य बढ़ा सकते हैं। और जब तीसरा PHASE आता है तो उसमें ऑटोमेटिक आप और बढ़ा सकते हैं। तो कोई भी कार्य है, जैसे मेरा ऐसा कहना है कि अगर जिनको इंग्लिश सीखना है वो चाहेंगे तो ट्रांसलेशन बना सकते हैं एक महीने तक, वो चाहें तो अखबार जो ऑडिटोरियल पेज होता है उसको पढ़ सकते हैं या कोई भी मोटिवेशनल पेज पढ़ सकते हैं। तो एक महीना का जब चैलेंज जब पूरा होता है तो उसके बाद जो हमारा आपका नेक्स्ट जो चैलेंज हमको आपको शुरू करना चाहिए, इसको कहते हैं the ten x rule. इसमें क्या करना चाहिए, हम जो भी काम करेंगे उसको दस के गुना में करेंगे। अब जैसे हम कोई भी बुक पढ़ेंगे तो दस पेज पढ़ने का कोशिश करेंगे, कोई भी कार्य करेंगे तो दस के गुना में करेंगे, तो ऑटोमेटिक है अगर तीस दिन हमारा आपका ये कार्य पूरा होता है तो हम फिर अगले तीस दिनों के लिए चल पड़ेंगे, फिर अगले तीस दिनों के लिए चल पड़ेंगे। और ये क्या होगा, लगातार ये दिन महीने सालों में ये व्यतीत होता चला जाएगा और हमारे आपकी ज़िंदगी का जो स्तर है, जो लेवल है, standard of living, mode of living, वो ऑटोमेटिक हमारे ज्ञान का स्तर, यानी कि पढ़ने का जो हम हैबिट शुरू करते हैं वो हैबिट या कुछ सीखने का हैबिट, जैसे अगर किन्हीं को इंटरेस्ट है हारमोनियम बजाना या कोई संगीत सीखना, तो ये एक महीने का जो थर्टी डेज चैलेंज होता है, इसी इसी ये थर्टी डेज हम पूरा अगर नहीं कर पाते हैं, अगर थर्टी डेज अगर हम पूरा कर लें तो ऑटोमेटिक क्या होगा कि हमारे आपकी ज़िंदगी का स्तर बदल जाएगा। और जो एक ऐसा कहें कि ये चमत्कारी कदम हमारे आपके ज़िंदगी में शुरुआत हो जाएगा। तो सवाल ये है कि हम सपना देखते हैं कि हमारे बच्चे डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, साइंटिस्ट बने, प्रोफेशनल पर्सन बने, नाम कमाएँ, लेकिन ये जो सफलता जो उनको नहीं मिल पाता है। जैसे कोई भी कार्य हम शुरू कर लेते हैं, हमारे बच्चे शुरू करते हैं और बीच में गैप हो जाता है, तो जब तक हम मोटिवेट रहते हैं तब तो, तो, तो कार्य करते हैं, हमारे बच्चे कार्य करते हैं, लेकिन क्या होता है कि बीच में वो छोड़ देते हैं और वहीं से क्या होता है कि पतन शुरू हो जाता है। तो पतन से रुकने के लिए ये तीस दिनों का चैलेंज हम कोई भी कार्य लें, तीस दिनों तक लगातार करें, और अगर किसी दिन अगर छूट जाए तो फिर छूटे हुए समय यानी कि फिर हमको जो नेक्स्ट शुरुआत करना है, यानी कि उसी दिन से फिर तीस दिन के लिए आगे बढ़ जाना है। तो इस प्रकार से ऐसा कहा जाता है कि सफलता क्या है। सफलता एक ऐसा कहा जाए तो रिचुअलिस्टिक कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट है। अगर हम कोई भी काम विधिवत तरीके से लगातार करते रहेंगे, उसमें सुधार करते रहेंगे, तो हमारे आपका जो ज़िंदगी का जो सपना है वो अवश्य पूरा होता है। और ये ये जो मैं तीस दिनों का चैलेंज की जो मैं बात कर रहा हूँ, इस पे मैं फोकस कर रहा हूँ, चूँकि इसका ज्ञान है मुझे अनुभव हो रहा है कि हमारे आप तक मध्यम वर्गीय तक, निम्न वर्गीय स्तर के लोगों तक इसका ये तीस दिनों का चैलेंज ये पहुँच ही नहीं पाया है। और मैं चाहता हूँ कि ये तीस दिनों का हर वर्ग इसका लाभ उठाए और लाभ उठाने के बाद जीवन को स्वास्थ्य के रूप में और शिक्षा के रूप में इसको सफल बनाए। चूँकि एक स्वस्थ मस्तिष्क मस्तिष्क में ही सारा चीज़ विकास संभव है और और हमारा जो पढ़ने का जो ये है, हमारे बौद्धिक स्तर को पढ़ने का हैबिट बहुत ही आगे बढ़ाता है। तो मेरा ये जो कहने का ये है, मैं इस चैनल के माध्यम से, the eagle by M D Merajuddin के माध्यम से, मैं जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, जो मैंने ग्रुप बनाया है thirty day challenge implement group, जो उनसे जुड़े हुए हैं, उनसे ये कहना है कि आप कोई भी जो चैलेंज ले रहे हैं आपको तीस दिनों तक करना है और आपके बच्चे हैं उनको भी प्रेरित करना है कि तीस दिनों तक जब हम शुरुआत करते हैं तो पहला जो तीन PHASE होता है बड़ी कष्टकारी होता है। आपको मैंने जैसा बताया कि एक से दस दिनों का जो PHASE होता है अनबियरेबल होता है, वो असहनीय होता है। फिर ग्यारह से बीसवां दिन का जो PHASE होता है अनकंफर्टेबल होता है, और तीसरा PHASE इक्कीसवें दिन से तीसवां दिन जो होता है वो अनस्टॉपेबल होता है। तो इस PHASE को किसी तरह ध्यान देना है कि एक से दस दिनों में डिवाइड करना है, फिर ग्यारह से बीस दिन में डिवाइड करना है और इक्कीस से तीस दिनों में डिवाइड कर लेना है। और हमारे आपका जो ज्ञान का जो स्तर है, जो सीखने का पढ़ने का स्तर है, उसको डेवलप कर लेना है। और जो हमारा जो हम समझिए बीमारी से जो हम मुब्तला है उसको हमको क्या करना है, एक्सरसाइज करके या वॉकिंग करके चैलेंज लेकर जीवन को सफल बना लेना है। तो कहा जाता है कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। ऐसा कहा जाता है कि शुरू का रिजल्ट छोटा होता है। हम जब एक महीने का, जब तीस दिनों का जब चैलेंज लेते हैं, तो तीस दिनों का चैलेंज जब हम लेते हैं तो जब तीस तीस दिनों का चैलेंज जब पूरा होने वाला होता है तो हमको आपको खुशी होती है। फिर अगले तीस दिनों के लिए हम चल पड़ते हैं। तो इस तरह से क्या होता है, जब हम तीन महीने नब्बे दिन लगातार कार्य कर लेते हैं या छः महीना कर लेते हैं, उसके बाद ये क्या होता है कि ऑटोमेटिक हमारा आपका हैबिट हो जाता है। और पहले वीडियो में भी मैंने कहा था कि ए पी जे अब्दुल कलाम साहब कहे थे कि you can not change your future but you can change your habits, surely habits will change your future. अगर आपका एक पढ़ने का थोड़ा सा प्रयास, आपके एक्सरसाइज करने का, कसरत करने का, व्यायाम करने का एक थोड़ा सा प्रयास, मैं समझता हूँ आने वाले दिनों में बहुत ही ये अच्छे परिणाम यानी कि इम्पैक्ट होगा, इसका असर दिखेगा और हम आप सफल हो जाएंगे। तो ऐसा कहूँ कि एक कहने वाले कहे थे कि इल्म ही से कद्र है इंसान की, है वही इंसान जो जाहिल नहीं। मुसाफिर अगर अपनी हिम्मत न हारे, कदम चूम लेती है खुद बढ़ के मंजिल। तो मेरा आपसे यही निवेदन है कि ये तीस दिनों का चैलेंज, कोई भी एक छोटा सा कार्य लें और उस कार्य को पूरा करें। और ये जो तीस दिनों का जो हैबिट है, खुद आप इसको इम्प्लीमेंट करें, लागू करें और जो नेक्स्ट जनरेशन है इसका वो लाभ उठाएं, इसको सुनिश्चित करें। क्योंकि हमारे जो बच्चे हैं ये कल के भविष्य हैं। तो ये चैनल जो भी देखेंगे उनसे निवेदन है कि इसको लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें। और ये तीस दिनों का चैलेंज आप देखेंगे कि आने वाले दिनों में जो एक मेरा सपना है कि सभी इसका लाभ उठाएं और ये जन जन तक पहुँचे, आम जनता इसका लाभ उठाए, आम इंसान लोग इसका लाभ उठाएं और लाभ उठा के अपने जीवन को, अपने बच्चे के जीवन है उसको सफल करें। और जो एक सपना होता है कुछ बनने का, ये तीस दिनों के चैलेंज से ही होकर गुजरता है। तो ये चैनल जो भी देखेंगे उनसे निवेदन है, आपको ये चैनल देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।